आप लोगों ने शायद नोटिस करा होगा, कभी कभी जब बच्चा पैदा होता है तो उसके शारीरिक बनावट में कुछ डिफेक्ट यानी कि कमियां रह जाती हैं। उसी में से एक कमी है Hydrocephalus. हाइड्रो मीन्स पानी, सिफेलस मीन्स ब्रेन। मतलब कि जब बच्चे के ब्रेन में, सिर में पानी भर जाता है, बच्चे का सिर का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, उसका फेस का साइज़ नॉर्मल रहता है। लेकिन तो ऐसे बच्चों में जिनका सिर में पानी भर जाता है, ब्रेन में CSF accumulate हो जाता है, तो इसको हम Hydrocephalus कहते हैं। Hydrocephalus दो प्रकार का हो सकता है। नंबर 1 पे जो है वो है congenital. Congenital means by birth, मतलब जब बच्चा पैदा हुआ, हमारे सामने आया, तब बच्चे में ये कमी, शारीरिक बनावट में ये कमियां मौजूद थी। यानी बच्चा जब माँ के पेट में था, तीसरा से चौथा महीना चल रहा था और बच्चे की ऑर्गेनोजेनेसिस शुरू हो गई थी, तभी ये प्रॉब्लम शुरू हो चुकी थी। मतलब कि बच्चे के जो अंग बने थे वो प्रॉपर तरीके से नहीं बने थे और उनमें ये कमियां रह गई थी। इसलिए शायद कहा जाता है कि जब भी माँ प्रेग्नेंट होती है तो अल्ट्रासाउंड हमें टाइम से करा लेना चाहिए, तीसरे मंथ से अल्ट्रासाउंड शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम होती है चौथे महीने में हम अल्ट्रासाउंड में डिटेक्ट कर सकते हैं और पेशेंट को भी समझा सकते हैं कि आपके बच्चे का ब्रेन या दिमाग अच्छी तरह से विकसित नहीं हुआ है और उसके साथ पीठ में फोड़ा भी है, तो ऐसे बच्चों को हम टर्मिनेशन करने की सलाह देते हैं। बच्चों में जो Hydrocephalus होता है उसका सबसे मुख्य कारण होता है माँ को इन्फेक्शन होना। माँ को कोई इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे कि TORCH infection होना। टॉर्च में 3 से 4 इन्फेक्शन हो सकते हैं। इसमें T stand for toxoplasma, C stand for cytomegalovirus, R stand for rubella या मदर को हर्पीज वायरस भी हो सकता है। तो इन इन्फेक्शन की वजह से बच्चे में Hydrocephalus हो सकता है। जो दूसरा मुख्य कारण है वो है एक्विडक्टल स्टीनोसिस। जो थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल के बीच में जो पैसेज होता है वो अगर उसका नैरो हो जाता है, उसमें भी स्टीनोसिस हो जाती है, तो उसकी वजह से थर्ड वेंट्रिकल से जो CSF होता है वो थर्ड वेंट्रिकल से फोर्थ वेंट्रिकल तक नहीं पहुंच पाता। तो इसकी वजह से lateral ventricle और थर्ड वेंट्रिकल डायलेटेड हो जाते हैं और इस Hydrocephalus को नॉन कम्युनिकेटिंग Hydrocephalus कहते हैं, जो कि बच्चों में सबसे मुख्य कारण होता है। Most of the time hydrocephalus is associated with meningocele. अब ये मेनिंजोसील क्या होता है? मेनिंजोसील में क्या होता है, जो हमारी रीढ़ की हड्डी है उसमें L4 L5 के लेवल पे यूजुअली वर्टिब्री में एक डिफेक्ट होता है। इसकी वजह से स्पाइनल नर्व और उसकी रूट्स बाहर निकल जाती हैं, आउट पाउचिंग के रूप में पीठ पे आ जाती हैं, जिसे आम भाषा में फोड़ा कहते हैं। और इसमें स्पाइनल रूट के साथ साथ CSF भी एक्युमुलेट हो जाता है। मेनिंजोसील का डिटेल मैं अपने पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, इसको आप आई बटन प्रेस करके देख सकते हैं।
दूसरे तरीके का जो Hydrocephalus होता है वो पैदा होने के बाद होता है, मतलब कि acquired Hydrocephalus होता है। इसका सबसे मेन कारण मेनिंजाइटिस होता है। जो ट्यूबरकुलस मेनिंजाइटिस होता है, जो दिमाग की टीबी होती है, उसमें ये Hydrocephalus हो सकता है। नंबर 2 पे जो ब्रेन के इन्फेक्शन आते हैं उसकी वजह से भी ये Hydrocephalus हो सकता है। या सिर में कभी चोट लगती है जिसे सबड्यूरल हेमेटोमा कहते हैं, उसमें भी ये Hydrocephalus बन सकता है। अब ये CSF क्या है? CSF cerebro spinal fluid है। ये एक तरह का पानी है जो कि क्लियर कलरलेस फ्लूइड होता है, जो कि ब्रेन के अंदर नॉर्मली वेंट्रिकल्स में होता है और ये वेंट्रिकल से होता हुआ, ब्रेन के अंदर से होता हुआ ब्रेन के चारों तरफ एक सब एरेक्नॉइड स्पेस होता है, उसमें फ्लो करता है। नॉर्मली ब्रेन में 4 वेंट्रिकल्स होते हैं, 2 लेटरल वेंट्रिकल्स होते हैं, एक थर्ड वेंट्रिकल होता है और उसके नीचे फोर्थ वेंट्रिकल होता है। ये वेंट्रिकल्स में फ्लो करता है और इसी तरह से स्पाइनल कॉर्ड की जो कवरिंग होती है उसके बाहर जो स्पेस होता है, सब एरेक्नॉइड स्पेस होता है, उसमें ये CSF normally flow करता है। ये इसका क्या फंक्शन है? ये एक कुशन की तरह काम करता है, मतलब कि जब भी हमारे शरीर में कोई चोट लगती है, सिर में चोट लगती है, तो ये हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करता है, जिससे हमारे ब्रेन को और स्पाइनल कॉर्ड को कोई चोट ना लग सके। तो CSF जो नॉर्मली CSF ventricles में फ्लो करता है, तो अगर इसका किसी लेवल पे इसका ब्लॉकेज हो जाता है, थर्ड वेंट्रिकल या फोर्थ वेंट्रिकल के बीच में जो कैनाल होती है जिसे एक्विडक्ट कहते हैं, ये अगर नैरो हो जाती है तो जो CSF होता है वो लेटरल वेंट्रिकल्स, दोनों लेटरल वेंट्रिकल्स में इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से जो वेंट्रिकल्स होते हैं उनका साइज डायलेट हो जाता है, जिसे वेंट्रिकुलोमेगैली कहते हैं, और इसकी वजह से ही Hydrocephalus डेवलप हो जाता है। ये CSF किन कारणों से ज़्यादा बन सकता है? या तो कोई ट्यूमर होता है, कोराइड प्लेक्सस जहाँ से ये CSF बनता है, इसका कोई ट्यूमर हो जाता है जो कि बहुत रेयर है, कोराइड प्लेक्सस पेपिलोमा जिसे कहते हैं, उसमें ज़्यादा प्रोडक्शन होता है तो CSF की मात्रा बढ़ जाती है। या जो CSF को एब्जॉर्ब करता है उसमें कोई कमी आ जाती है, किसी लेवल पे वेंट्रिकल के लेवल पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, लेटरल वेंट्रिकल और थर्ड वेंट्रिकल के बीच में जो फोरामेन ऑफ मोनरो होता है वो ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, उसकी स्टेनोसिस हो सकती है, या थर्ड और फोर्थ के बीच में कोई ब्लॉकेज हो सकता है, तो उसकी वजह से जो पानी है वो लेटरल वेंट्रिकल में ही इकट्ठा हो जाता है, नीचे नहीं आ पाता है, तो इसकी वजह से वेंट्रिकल्स डायलेट हो जाते हैं। जब वेंट्रिकल साइज में बड़ा होने लगता है, normally size of the ventricle should be 8 to 10 millimetre. If it is more than 10 millimetre then it is called ventriculomegaly. तो जब वेंट्रिकल का साइज बड़ा हो जाता है तो ये आसपास जो ब्रेन स्ट्रक्चर है उस पर प्रेशर डालता है, जिसकी वजह से ब्रेन प्रॉपरली डेवलप नहीं हो पाता है और ब्रेन में मेंटल रिटार्डेशन हो जाता है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लीजिएगा। Thanks for watching. Stay healthy, stay safe.